हेलो गाइड्स, ओपन में आपका स्वागत है दोस्तों। कैसे हो दोस्तों? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, अच्छे रहोगे। तो गाइड्स आप लोग देख सकते हैं ट्वेंटी वन इंच का फिलिप्स कंपनी का टीवी, जिसका मैं पीसीबी आपको दिखा रहा हूँ। देखिए पीसीबी की जो पीसीबी है इसका इंटरनली यानी अंदर का पीसीबी, तो ये है फिलिप्स कंपनी का बोर्ड जिसको बोलते हैं किट। तो गाइड्स इसमें प्रॉब्लम क्या हो रहा है, इसमें प्रॉब्लम यही है इसका कि इसमें जो स्टैंड बाय रिलीज हो रहा है, यानी सेट पे लाइन वगैरह सब ठीक ठाक आ रहे हैं, पावर एलईडी जल वो भी जल रहा है, लेकिन क्या हो रहा है इसमें जब टीवी टीवी जो है चालू हो रहा है ना, तो चालू होने के साथ साथ सीटी मार रहा है, ठीक है, यानी सीटी जैसे आवाज़ होते हैं ऐसे ही आवाज़ कर रहा है अंदर से। और क्या हो रहा है उसके साथ साथ हमारा जो यहाँ पे एस टी है, एस टी भी ब्लिंक, सॉरी ब्लिंक नहीं, एस टी क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है, ठीक है, और सीटी मार रहा है अंदर से और एस टी बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है। और देखिए सीरीज लैंप कितना क्या कर रहा है, अप डाउन कर रहा है, ठीक है। तो सीरीज लैंप अप डाउन करेगा क्योंकि रिले है इस सेट के अंदर, इसलिए। तो चलिए मैं डायरेक्टली दे दिया और अब सीरीज करके दिखा रहा हूँ। तो देखिए आपको जैसे मैं वोल्टेज चेक करके दिखाऊंगा तभी आपको पता चलेगा कि आखिर इसमें क्या हो रहा है। तो चलिए बैक साइड पे जाते हैं बोर्ड का, और यहाँ पे एस टी बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है। तो चलिए फर्स्ट टाइम आपको वोल्टेज मेजर करके दिखाते हैं। तो क्या होगा, अगर वोल्टेज मेजर करके आपको दिखाएंगे तो आपको मालूम हो जाएगा कि इस, इसके अंदर क्या हो रहा है। तो चलिए बैक साइड पे आते हैं और गाइड्स यहाँ पे आपको मैं दिखाऊंगा कुछ इसका जो वोल्टेज है, मेन मेन वोल्टेज, वो वोल्टेज आपको चेक करके दिखाऊंगा कि कहाँ पे कितना वोल्टेज मिसिंग हो रहा है, और उस वोल्टेज के आप आइडिया लगा सकते हैं वोल्टेज से कि हाँ इसमें कौन सा प्रॉब्लम हो सकता है। तो चलिए फर्स्ट टाइम आपको मैं वोल्टेज दिखा देता हूँ क्या हो रहा है वोल्टेज में। ओके, तो मैं ट्यूनर पे इसको कॉमन ले लेता हूँ। इसका जो ग्राउंड है यानी मल्टीमीटर का जो ग्राउंड वायर है, इसको मैं ट्यूनर पे कॉमन ले लिया। और आप देखिए तो फर्स्ट टाइम क्या चेक करूँगा, यहाँ पे जो 110 वोल्ट, तो गाइड्स फिलिप्स कंपनी में क्या होता है 110 के जगह पे बहुत ज़्यादा बीस यानी 130 तक वोल्टेज आएगा। तो आप घबराना नहीं है क्योंकि इसमें इतना ही वोल्टेज आएगा। ओके, तो देखिए तो 127 तक वोल्टेज आ रहा है, 128 तक, यानी 30 के लगभग, 130 के लगभग आसपास ही आ रहा है। तो देखिए सप्लाई वोल्टेज जो है वो वोल्टेज तो सही है। अब आपको क्या करना है, क्योंकि ये जो सेट है ना सीटी मार रहा है, मैं पहले से ही बोला कि टीवी के अंदर से सीटी मारने जैसी आवाज़ आ रहा है, तो वो जो आवाज़ है, वो जो नॉइज़ है, तो कहाँ से आ रहा है इसको देखना पड़ेगा। तो इसके लिए मैं सेट को फिर से खोल रहा हूँ, यानी पावर ऑन ऑफ कर रहा हूँ, उसके बाद फिर से ऑन किया। तो देखिए ऑन करने के साथ क्या हो रहा है, यहाँ पे देखिए 50 वोल्टेज आ रहा है, ठीक है, यानी 50 वोल्टेज आ गया, 50 इक्यानवे तक वोल्टेज आ रहा है। तो उसके बाद क्या हो रहा है, ये वोल्टेज वो जो सीटी आ रहा है, सीटी मार रहा है, उसके साथ साथ ये जो वोल्टेज है ये बैठ रहा है, ठीक है। 180 का जो वोल्टेज है वो वोल्टेज डाउन हो रहा है, यानी एस टी काम करना बंद कर रहा है, ओके। और उसके साथ साथ बहुत ज़्यादा उसके अंदर से आवाज़ आ रहा है और क्या हो रहा है, इसके इसका जो मैं टच कर रहा हूँ उसको तो बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है। तो गाइड्स इसका एस टी जो है मेरे को तो लगता है कि ये ख़राब हो चुका है, क्योंकि और कुछ नहीं है यहाँ पे जिसको आप प्रूव कर सके कि वो ख़राब है, क्योंकि यहाँ पे एस टी ख़राब दिख रहा है। चलिए फर्स्ट टाइम तो एस टी को चेंज करूँगा, उसके बाद देखता हूँ क्या होता है इसके अंदर। तो फ्रेंड्स आपको अगर इसका जो एस टी है, ये एस टी नंबर नहीं मिलता है तो आप एक काम कीजिए, इसका जो मेन आईसी है इसका नंबर आप देख लीजिए। इसका मेन आईसी का नंबर मैं दिखा रहा हूँ, आप बहुत ध्यान से इसको नोट भी कर सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है एस टी नंबर ढूंढने में बहुत मुश्किल हो जाते हैं, जो पुराना कंपनी होते हैं फिलिप्स कंपनी का, तो एस टी नंबर ढूंढने में मुश्किल होता है। तो इसलिए आप यहाँ से आइडिया लगा सकते हैं, इसको नोट कर लीजिए। मेन आईसी नंबर मैं दिखा दिया आपको। और, और एक काम करना है आपको, main IC S M D I C है, ओके, इस बात को ध्यान पे रखना पड़ेगा। और यहाँ पे जो वर्टिकल आईसी यूज किया गया है उसका भी नंबर आप देख लीजिए, eight three five seven J. चलिए मैं दिखा रहा हूँ आपको, आप लोग देख लीजिए, क्योंकि कैमरा में नहीं आ रहा है, उस हीटसिंक के नीचे है लिखा, तो मैं आपको बोल दिया eight three five seven J इसका नंबर है। और ये जो आईसी है ये टोटल नौ पिन का आईसी है, देख सकते हैं आप। मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को, बहुत अच्छा से देखिए। और गाइड्स आप लोग पूरा वीडियो देखिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत कुछ सीखने के लिए है, बहुत कुछ जानने के लिए है। तो देखिए पूरा वीडियो और आपको मालूम होगा कि क्या हो रहा है इस सेट के अंदर। तो आप देख लिए जो वर्टिकल आईसी है और मेन आईसी है, इसके अंदर से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इसका नंबर कितना होगा। तो मैं आपको नंबर बोल देता हूँ, एस टी का नंबर दिखा रहा हूँ। फर्स्ट टाइम मैं इसको एस टी को खोल लेता हूँ, उसके बाद तो न्यू एस टी का नंबर आपको दिखा ही दूंगा। तो चलिए मैं इसको खोल रहा हूँ और थोड़ा सा वीडियो को फास्ट कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं फाइनली इसका जो एस टी था यानी फ्लाईबैक ट्रांसफार्मर, उसको मैं खोल लिया। और एक मुश्किल बहुत हुआ कि इसमें नंबर जो है इसका नंबर मिट चुके हैं, यानी नंबर दिख नहीं रहा है। और देखिए बेस के अंदर से स्क्रीन का और फोकस का दो वायर आपको निकाल लेना है।
ओके, जो एस टी का जो दो वायर यानी फोकस का और स्क्रीन का हमारा बेस बोर्ड में जाते हैं, उसको आपको खोल लेना है। और देखिए इस एस टी का नंबर आपको दिख रहा है क्या? नहीं, क्योंकि यहाँ पे जो नंबर है ये बहुत सारे नंबर मिट चुके हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जहाँ पे एस टी बैठा था वहाँ पे बहुत ज़्यादा यानी मॉइस्चर जमे हैं, बहुत ज़्यादा धूले वगैरह जम चुके हैं। तो इसको आपको क्लीन कर लेना है। क्लीन करने से अच्छा होता है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, आप क्लीन कर लीजिए, अच्छा होगा, डैम्पिंग वगैरह नहीं होगा। तो देखिए मैं जैसे क्लीन कर रहा हूँ, आपको क्लीन कर लेना है। कोई भी कोई भी ब्रश हो, कोई भी ऑयल हो, यानी क्लीन करने का ऑयल होना चाहिए। और देखिए ये रहा हमारा न्यू एस टी। तो न्यू एस टी का नंबर मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को, चलिए नोट कर लीजिए क्योंकि आगे चल के आपको बहुत काम आने वाली है। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग नोट कर लीजिए आईसी का नंबर यानी मेन आईसी नंबर और एसटी नंबर और वर्टिकल आईसी नंबर। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसका जो एसटी नंबर कितना होगा। अगर एसटी ख़राब होगा, नंबर मिट जाए तो भी आप मालूम कर सकते हैं। अगर मेन आईसी ख़राब होगा तो भी आप मालूम कर सकते हैं वहाँ से, और अगर वर्टिकल आईसी ख़राब होता है तो भी आप मालूम कर सकते हैं वहाँ से। तो चलिए अब मैं एसटी को लगा देता हूँ। और गाइस एक बात बोल देते हैं आप लोगों को कि अगर आप लोग फिलिप्स कंपनी में क्या होता है, एक प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आते हैं कि एसटी चेंज करने के बाद आपका जो पिक्चर है ना, एक बार चालू होके टीवी ऑफ हो जाएगा, यानी डिस्प्ले में लाइट आएगा और थोड़ी देर बाद ही ऑफ हो जाएगा ऑटोमेटिक। तो ये क्यों होता है, इसके ऊपर भी मैं वीडियो बना के रखा हूँ, आप मेरे उस वीडियो में जाके देख सकते हैं क्यों होता है। क्योंकि न्यू एसटी लगाने के बाद ही होता है, और न्यू एसटी लगाने के बाद एक काम करना आपको ज़रूरी है, जो फिलिप्स कंपनी का टीवी होता है उसके अंदर। तो उस वीडियो को आप देख लीजिए, न्यू आईसी लगाने के बाद क्या करना है अगर ऐसा प्रॉब्लम आते हैं कि TV new I sorry new IC नहीं, न्यू एसटी। तो न्यू एसटी लगाने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, न्यू एसटी न्यू एसटी लगाने के बाद आपको जो काम एक काम करना है, अगर आपके पिक्चर में गड़बड़ दिखे, यानी पिक्चर आउट हो जा रहा है, TV stand by release stand by में चल जा रहा है, ठीक है, एक बार चालू होके ऑफ हो जा रहा है, तो इसके लिए आपको एक काम करना है। तो वो काम उस वीडियो के अंदर मैं दे दिया हूँ, तो उस वीडियो को आप देख लीजिए। ओके, तो बहुत अच्छे से एसटी बैठ चुके हैं अपनी जगह पे।
तो चलिए इसका जो सोल्डरिंग था वो भी कंप्लीट हो चुके हैं सोल्डर करना। अब क्या करेंगे, इसका जो बचा टू वायर यानी दोनों वायर अभी ब्लैंक रहा, जो एक जाएगा बेस बोर्ड के सॉरी एक जाएगा स्क्रीन पे और एक जाएगा फोकस पे। यानी यहाँ पे बेस, इस जो यहाँ पे जो बेस यूज किया गया है इसके अंदर जो फोकस है, सिर्फ फोकस है, स्क्रीन का नहीं है। और स्क्रीन का जो वायर आपको डालना पड़ेगा तो बोर्ड में डायरेक्ट पीसीबी में डालना पड़ेगा। वहाँ पे पीएफ देखेगा आपको, अगर आपको मिसिंग हो रहा है पहचानने में तो वहाँ पे पीएफ रहेगा। जो कोई भी कंपनी हो एक नीला पीएफ रहेगा जिसका मान होगा 102 के या फिर छः सौ इक्यासी के टू के बी का होगा और ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो आप यहाँ पे लगाइए। और एक जो बचा फोकस का, वो हमारा यहाँ पे डायरेक्ट बेस में दिया गया है, तो फोकस का आपको बेस में ही मिलेगा। और कभी-कभी कोई कोई सेट पे क्या होता है, स्क्रीन का जो होता है वायर उसको साइड पे लगाना पड़ेगा, यानी डायरेक्ट पीसीबी में लगाना पड़ता है, या फिर बेस में भी जगह देता देता है कंपनी, लेकिन यहाँ पे बेस पे नहीं दिया, तो यहाँ पे डायरेक्टली आपको डालना पड़ेगा। ओके, तो ऑल कंप्लीट हो चुका, जो एसटी लगाने का काम था वो तो ऑल कंप्लीट हो चुके हैं। अभी क्या करना है आप लोगों को मैं अभी दिखाऊंगा कि पहले जो प्रॉब्लम हो रहा था, यानी स्टैंड बाय रिलीज होने के बाद 180 वोल्टेज आ रहा था और क्या हो रहा था, कुछ ही देर बाद चल जा रहा था, यानी स्टैंड बाय में सेट वापस आ रहा था। और वो प्रॉब्लम आप देखेंगे कि क्या होता है। तो चलिए देख लेता हूँ, पहले की तरफ ही मैं कॉमन ले लेता हूँ ग्राउंड पे, यानी ट्यूनर पे जो ग्राउंड वायर है। और अभी देखिए फर्स्ट टाइम मैं मेजर कर रहा हूँ 130 वोल्ट, तो 130 वोल्ट सही है, जो पहले था वो भी सेम ही है। और अभी क्या चेंजेस होने वाली हैं वही देख रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे 3.2 है वोल्टेज, क्योंकि यहाँ पे 50-60 तक वोल्टेज आना चाहिए। तो चलिए स्टैंड बाय रिलीज करूँगा उसके बाद ही आएगा। ओके, तो मैं स्टैंड बाय रिलीज कर रहा हूँ और देखिए 117 वोल्टेज यहाँ पे आ चुके हैं। ओके, 50 से भी ज़्यादा है, कोई बात नहीं है, जो 180 वोल्टेज होना चाहिए यहाँ पे इतना तक वोल्टेज आ रहे हैं। तो देखिए स्टैंड बाय रिलीज करने के बाद क्या हो रहा था, first time first time off हो जा रहा था, और अभी जो यहाँ पे वोल्टेज है ये स्टे हैं, यानी रुके हैं। फिर से आपको दिखा रहा हूँ, देखिए 128 वोल्टेज वो सप्लाई सही है, क्योंकि थोड़ा सा ब्लिंक हो रहा है, जो मेरा मल्टीमीटर का कॉर्ड है वही ब्लिंक हो रहा है।
और इस पिन में देखिए, इस पिन में देखिए 118 तक वोल्टेज है और ये वोल्टेज अभी स्टे यानी रुके हैं, पहले रुक नहीं रहा था, अभी रुक चुके हैं। तो चलिए यहाँ पे तो सेट हमारा बिल्कुल ओके हो चुके हैं न्यू एस टी लगाने के बाद। अभी पिक्चर देखिए, तो गाइड्स पिक्चर भी सही सलामत है। तो बस आपको ऐसे ही काम करना है। तो देखते रहें ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।